तो यहां पर सभी आप देख सकतों ब्राधरादी के प्याकत दू Tallag obsessedέλod यहां पर जंनत अने वारते दर्शिं दिने के लिए कुल तक सब्सक्राज करने मों, child корпususus road श्री प्रेमन अंजी महराज जी के दर्शन करने आपको टाइम दिखा देती हूं एक बज कर इक्यावन मिनिट हो गए रात के और बुरुजी धाई बजे परिक्रम मार्ग में आते हैं कैसे कैसे आपको उनकी दर्शन करने उसकी पूरी जानकरी मैं आपको इस वीडियो में द श्रीक्रिश्ण शरणम अपार्टमेंट है जहां पर गुरुजी निवास करते हैं जहां रहते हैं आप देख लीजिए मित्रो यह है हमारे श्री प्रेमन अंजी महराजी का निवास थान श्रीक्रिश्ण अपार्टमेंट्स मित्रो यही वो जगहे जहां से गुरुजी निकलते हैं और सीधा परिक्रमा मार्ग में अपने भटों को दर्शन देते हुए उनके आश्रम श्रीकेली कुझ में जाती है यह रास्ता वो है जो छटी करा से आरहे चीधा और जो सीधा प्रेम मंदिर के लिए जाता है जहां स आप सीधा प्रेम मंदिर बांके भी हरी जी हर जगा जाते हैं तो यही वो रास्ता है जहां से निकल कर प्रेम अनजी दर्शन देते हैं और आपको आगे-ागे मैं सारा रोड और परिक्रमा मार्ग दिखाऊंगी जहां से गुरुजी जाते हैं दर्शन देते हुए जैसे कि मित्रो आप देख सकते हैं परिक्रमा मार्ग में दोनों और भक्त जनों का जमावड़ा लगा हुआ है यह हमारे गुरुजी के दर्शन करने के लिए देखे कितनी भीर लगी हुए और लोग की तरह तरह की फूलों की रंगोलिया बना रहे है मित्रो जैसे कि आपको मालूम है कि बीच में सर्दियों में गुरुजी की सेहत को देखते हुए उनके दर्शन परिक्रमा मार्ग में स्थगित कर दिये गए थे तो अवे दर्शन शुरू हो गए है आपको अगर जानकारी है तो आप दर्शन के लिए जा सकते हैं और ये बोर्ड आप देखने हैं जो नहीं गए है काली दे पार्किंग शुई बाके भी आरी जी का मंदिर जो है मित्रो इसके ठीक सामने जो रोड है यानि कि प्रे मंदि मित्रो रातरी के समय गुरू जी के दर्शन के लिए आप देख सकते हैं कितने शुद्धालू खड़े हो चारो तरफ राधा-राधा की गुन सुनाई दे रही हैं आप भी मन में राधा-राधा रठते रही है और हमारी वीडियो देखते रही है मैंने दिखाया था कि वो श्री कृष्ण शरलम से प्रेमा नंजी हमारे महराज जी निकलते हैं और यही वो परिक्रमा मार्ग आप देख सिर्थ तो यह प्रेम मंदिर आप ही नेखी हुई है इस ती रास्ते से होकर वो निकल कर जाएंगे तो यही वो रास्ता है जहां जो परिक्रमा मार्ग के लाता और यही से गुरू जी होते हुई अपने भक्तों को दर्शन देखते हैं मित्रों आईए अब आगे की आत्रा शुरू करते हैं चले ये देखिए मित्रो हमारे गुरू जी के स्वागत के लिए भक्तों ने कितनी सुन्दर सुन्दर फूलों की रंगोलिया बनाई हैं देख सकते हैं मतलब बच्चा बूड़ा जवान हर तरहा के लोग गुरू जी के दर्शन के लिए इतने आतुर हो रहे हैं और मैं भी बहुत जादा आतुर्थी की आएं और मेरे गुरू जी के मैं दर्शन करूँ आप भी आईएगा मेरी आप से सबसे यही प्रात्ना है एक बार जरूर आके गुरू जी के दर्शन कीजिए देखिए चुटे-चुटे बच्चे जागी हुए हैं भाई रात के दो बजे के आसपास देख सकते हो आप क्या नजारा है यहाँ पर गुरू जी के दर्शन करने के लिए आप पहुचे हैं यहाँ पर प्रेमा नंजी के भक्तों की लाइन साब देख सकते हो आपना आगे की वीडियो में देखना मेरी कितनी भीड़ है आप भी प्लीज जरूर आए प्रेमा नंजी के दर्शन करने के लिए उनके परिक्रमा में दर्शन के लिए परिक्रमा जो आचुके हैं वो बहुत भाग के शाली हैं मित्रों यहाँ पर सभी आप देख सकते हैं गुरुजे के स्वागत में ये रंगोली बनाई थी उनकी कृपा से देखी आप आगे आपका इन्जार खतम हो गया है उनके दर्शन किजिएगा सक्चे दिल पे घर कलते हैं रादा रादा आज़े फाइनली गुरुजी दर्शन करिये इतना बंडकी इत्ब स्पीर हो बिएा किसी प्ला प्रिशे पर एकारि.. रादा.. रादा.. यह यह ए रादा बन उल आफ श्री आड़ आड़ारा रादा.. स्री अरिवन्स, राधा वन्लब श्री अरिवन्स छो संफर्था पुरजी की जाने हैं, देखो, देखो मित्रों आपको एक और जानकारी में देना चाहूंगी, यदि आप महराज जी से, ना हमारे प्रेमनन गुरुजी महराज जी से कुछ भी प्रशन पूछना चाहते हैं, तो उनकी एक एक एकांतिक वारतलाप होती है, उस एकांतिक वारतलाप में शामिल होने के लिए, आपको एक दिन पहले श्री केली कुछ आश्रम जहां पर महाराज जी बैठते हैं जहां पर वह प्रवचन देते हैं आप वहाँ जाकर टोकन ले सकते हैं उनके अनुयाई आपको टोकन देंगे और सही समय जो होगा वह आपको वह दे देंगे आने के लिए आप उनको प्रशन महाराज जी के तो आप उसमें भी शामिल हो सकते हैं मित्रो एक और बात बोलना चाहूंगी यह एकांतिक वारतलाप साड़े तीन बज़े सुभा के साड़े तीन बज़े शुरू होती है आपके फोन जो भी आपके पास होंगे वह सब स्विच ओफ कर दिये जाते हैं तो मि जी के दशन मेरी इस वीडियो में कर सकते हैं आप गुरू जी जा चुके हैं ये देखो ये पुष्प उनके चरणों के आप भी आएं तो जरूर ये पुष्प लेना अपने उमस्तक से लगाना और अपने घर पर जरूर लेके जाना राधा वललब श्री हरिवन्ज राधा राधा